Hello guys, welcome to CAREER MEDIA once again. My name is Gulshan Jha. आज इस वीडियो में जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो एक्चुअली हम उन ऑप्शंस के बारे में बात करेंगे कि वो कौन-कौन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं between marks 300 to 400। So 300 to 400 marks range के बीच में क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं इन फ्रंट ऑफ स्टूडेंट, क्या-क्या ऑप्शंस गवर्नमेंट में एलिजिबल, अ, अवेलेबल रहेंगे, क्या-क्या ऑप्शंस डीएनबी में, क्या-क्या ऑप्शंस एनबी डिप्लोमा में, और इसके बाद फिर आएंगे हम प्राइवेट कॉलेजेस और डीम्ड यूनिवर्सिटीज की भी बात करेंगे। सो एज यूजुअल इस कंप्लीट रेंज को, इस फुल रेंज को 300 टू 400 जो रेंज हम कवर करने वाले हैं, इसको हमने अगेन 4 सब कैटेगरीज में डिवाइड किया है। First sub category would be, sub range would be 300 to 325 marks. So options between 300 to 325 marks देखेंगे। देन सेकंड सब रेंज की बात करेंगे जिसमें 325 टू 350 के बारे में बात करेंगे, क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। Then third range 350 to 375 and then fourth range 375 to 400 marks. तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले फर्स्ट रेंज की बात करते हैं, बिटवीन 300 टू 325 मार्क्स क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। सबसे पहले हम गवर्नमेंट की बात करेंगे। When we are talking about government, we all know that there are two ways, दो तरीके हैं जिसके थ्रू हम गवर्नमेंट में एडमिशन ले सकते हैं। First one is all India quota जो सेंट्रल लेवल Counselling होती है, and the second one is state quota जो आपके स्टेट जहां का आपका डोमिसाइल होता है, या आप कह सकते हो कि जहां से आपने अपनी एमबीबीएस की हो वो। तो सबसे पहले आते हैं सेंट्रल लेवल Counselling में ऑल इंडिया कोटे की बात करते हैं, जिसमें गवर्नमेंट कॉलेजेस की, जितने भी गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं उनकी 50% सीट्स आती हैं। जब भी हम गवर्नमेंट कॉलेजेस की बात करते हैं, कैटेगरी एक इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन होती है, ये एक अभिन्न अंग है इस, अ, अ, गवर्नमेंट सीट्स के लिए। सो ऑब्वियसली हमें कैटेगरी वाइज बात करनी होगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यूआर कैटेगरी के लिए। सी, अगर आप यूआर कैटेगरी इससे बिलोंग करते हो और आपके मार्क्स जो कहीं ना कहीं 300 टू 325 आ रहे हैं, या आप कह सकते हो कि 300 टू 325 के बीच के अगर क्लिनिकल ब्रांचेस के ऑप्शंस देखोगे यूआर कैटेगरी के लिए, तो क्लिनिकल ब्रांचेस आपको गवर्नमेंट में तो नहीं मिलेगी, and this is I am 100% sure. इसके बाद अगर हम नॉन क्लिनिकल की बात करें तो नॉन क्लिनिकल में आपको पैथो नहीं मिल रही है, बट इसके अलावा फिजियो, एनाटॉमी, माइक्रोबायोलॉजी या फिर आप पीएसएम भी ट्राई कर सकते हो, ये ब्रांचेस आपको मिल सकती है। नेक्स्ट हम ईडब्ल्यूएस या ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो क्लिनिकल, क्लिनिकल ब्रांचेस तो, अ, नहीं मिल रही, लाइक अप टू एनेस्थीसिया तो नहीं मिल पाएगी आपको, बट यस पैथोलॉजी जो है वो ऑल इंडिया कोटे से आपके लिए पॉसिबल जरूर रहेगी। एससी कैटेगरी की बात करें तो anaesthesia, I mean radio, derma, medicine, pedia, OBGY, ortho surgery, ophthal, anaesthesia, ENT, ये ब्रांचेस तो नहीं मिलेगी, बट एससी कैटेगरी के कैंडिडेट को भी pathology and other non clinical branches सभी मिल जाएंगी। एसटी कैटेगरी के लिए radio derma medicine, pedia, respiratory medicine और इमरजेंसी मेडिसिन नहीं मिल पाएगी। ऑर्थो मिलने के चांसेस रहेंगे बट स्ट्रे राउंड में। और इसके अलावा जो ब्रांचेस हैं general surgery, ophthal, psychiatry, ENT, anaesthesia और पैथोलॉजी, ये ब्रांचेस एसटी कैटेगरी को मिल जाएगी। सिमिलरली अगर हम स्टेट कोटे की बात करें तो स्टेट कोटे में यूआर कैटेगरी को कोई भी क्लिनिकल नहीं मिल पाएगी। अगेन स्टेट में भी अगर यूआर कैटेगरी को गवर्नमेंट लेनी है स्टेट कोटे से तो उनको microbiology, biochemistry, physiology, anatomy, PSM, ये सारे ब्रांचेस मिलने के चांसेस रहेंगे। अगर आप ईडब्ल्यूएस या ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको क्लिनिकल नहीं मिलेगी बट पैथोलॉजी मिल जाएगी आपको नॉन क्लिनिकल में। और उसके बाद जो ब्रांचेस हैं पीएसएम, एनाटॉमी, माइक्रोबायोलॉजी या फिर बायोकेम, <coughs> ये सारे ब्रांचेस आपको स्टेट कोटे से भी गवर्नमेंट में मिल जाएगी। एससी कैटेगरी के लिए भी सेम ऑप्शंस रहेंगे, नॉन क्लिनिकल पैथोलॉजी के बाद के जो भी ब्रांचेस हैं वो मिल जाएंगे, क्लिनिकल नहीं मिल पाएगी बट इसके अलावा जो नॉन क्लिनिकल ब्रांचेस हैं पैथोलॉजी के बाद जो भी ब्रांचेस हैं वो सारे ब्रांचेस आपको मिल जाएंगे। एसटी कैटेगरी के लिए radio derma medicine, pedia, OBGY, respiratory medicine, emergency medicine, ortho, surgery और साइकेट्री स्टेट कोटे से मिलनी मुश्किल रहेगी, कहीं कहीं पे साइकेट्री मिल भी जाएगी, स्टेट टू स्टेट ये थोड़ी सी वेरी भी करेगी, ये ओवरऑल मैं आपको बता रहा हूँ, बट ये ब्रांचेस आपको मिलने के कम चांसेस रहेंगे। इसके अलावा ईएनटी, एनेस्थीसिया एंड पैथोलॉजी आपको मिल जाएगी और पैथोलॉजी के बाद जो नॉन क्लिनिकल ब्रांचेस हैं वो भी आपको मिल जाएगी। बात करते हैं डीएनबी की। डीएनबी की एक चीज कंसिडर करना बहुत ज्यादा जरूरी होती है कि how many number of government hospitals are there, what is the ratio of government hospitals in DNB with respect to private hospitals. तो यहाँ पे अगर हम देखें तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल जो है वो बहुत कम होती है, डीएनबी में बहुत कम है एंड प्राइवेट हॉस्पिटल्स ज्यादा है। और जब भी हम कैटेगरी की बात करते हैं तो कैटेगरी सिर्फ गवर्नमेंट हॉस्पिटल पर ही लगती है, प्राइवेट हॉस्पिटल पर जो भी स्टूडेंट होंगे वो सब जनरल कैटेगरी में ही आएंगे, राइट। तो अगर किसी कैटेगरी की कोई कट, कट ऑफ मैं कभी भी बताऊं और वो जनरल कैटेगरी से कम हो तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना है, डीएनबी में उसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि ऐसा कैसे हो सकता है जनरल से एससी एसटी की कट ऑफ कम कैसे हो सकती है। इसके पीछे का रीजन यही है कि वो जो कैटेगरी लग रही है वो सिर्फ जनरल हॉस्पिटल्स में लग, वो सिर्फ गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में लग रही है। इसके अलावा जो, जो भी स्टूडेंट है जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स है वो सारे के सारे तो जनरल में ही आ जाते हैं, ठीक है। तो डीएनबी की बात करें तो अगेन जो यूआर कैटेगरी के स्टूडेंट्स जितने भी यूआर कैटेगरी के लिए तो कोई भी क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है, इवन पैथोलॉजी भी थोड़ी सी दिक्कत इनको जरूर आएगी। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए भी ये सेम ऑप्शंस रहेंगे, रेडियोडर्मा जो जो भी क्लिनिकल है वो नहीं मिलेगी, साथ में पैथोलॉजी भी नहीं मिलेगी। एससी कैटेगरी के लिए क्लिनिकल नहीं मिलेगी बट पैथोलॉजी या फिर उसके अलावा जो ब्रांचेस रहेंगे वो मिल जाएगी। एसटी कैटेगरी के लिए radio, derma, medicine, pedia, OBGY, emergency and respiratory medicine ये ब्रांचेस नहीं मिलेंगी, बट अदर जो सर्जिकल ब्रांचेस हैं जैसे general surgery, ophthal, psychiatry, ENT, anaesthesia and patho, ये ब्रांचेस उनको डीएनबी में भी मिल जाएंगी, राइट। अब आते हैं एनबीई डिप्लोमा की बात करें तो एनबीई डिप्लोमा में यूआर कैटेगरी को टोटल एट ब्रांचेस हैं। डीएमआरडी रेडियो जिसको कहते हैं, डीसीएच चाइल्ड हेल्थ मतलब pedia, DTCD TB and chest DTCD, the fourth one is DLO laryngology that is ENT की जो डिप्लोमा होती है, DA anaesthesia, DO ophthal and DPharm family medicine. So ये जो आठ ब्रांचेस हैं जिनमें uh, ये होती है, कंडक्ट की जाती है एनबीई डिप्लोमा जिसमें कंडक्ट कराई जाती है, ये यूआर कैटेगरी को इस मार्क्स रेंज में नहीं मिल पाएगी, राइट। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो डीएमआरडी, डीसीएच, डीजीओ और डीटीसीडी मतलब रेडियो डिप्लोमा की radio, pedia, DGO, gynaec, gynaec और डीटीसीडी, टीबी चेस्ट, ये ब्रांच नहीं मिलेगी ईडब्ल्यूएस ओबीसी कैटेगरी के लिए, बट डीएलओ मतलब ईएनटी, एनेस्थीसिया, ऑप्थल और फैमिली मेडिसिन ये मिलने के चांसेस रहेंगे, जिसमें कि जो ये जो रहेगी आई मीन ईएनटी की डिप्लोमा ये 82,000 रैंक के अंदर रहती है आपकी, तो आपको मिलेगी, और सेम आपके लिए एनेस्थीसिया के लिए भी यही रहेगा कि 82 84,000 रैंक के अंदर रहना चाहिए तब मिलेगी। ऐसा नहीं कि 96,000 94,000 रैंक आ रही है तब मिल रही है, नहीं, वैसा नहीं है, ठीक है। एससी कैटेगरी में अगर हम देखें तो डीएमआरडी, डीसीएच, डीजीओ, डीटीसीडी, टीबी चेस्ट नहीं मिलेगी, बट डीएलओ, डीए, डीओ और डीफैम फैमिली मेडिसिन ये मिल जाएगी। एसटी कैटेगरी की बात करें तो सिर्फ डीएमआरडी नहीं मिलेगी, बाकी सारी ब्रांचेस मिल जाएगी। सिमिलरली आप प्राइवेट कॉलेजेस की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज में बजट एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, तो कितने सस्ते से सस्ते में हमको मिल सकती है और किस प्राइस रेंज में, किस फीस रेंज में हमको मिल सकती है वो देख लेते हैं। रेडियो और डर्मा की बात करें तो आपके लिए अगर आपको रेडियो और डर्मा लेनी है प्राइवेट में तो आपकी फीस बहुत ज्यादा हाई जाएगी, अप टू 80 लैक्स पर एनम चली जाएगी। किस किस स्टेट में मिलेगी? राजस्थान, कर्नाटका की अदर्स कोटा सीट डीम्ड में मिलेगी एंड डीम्ड एनआरआई मिलेगी। डीम्ड एनआरआई मिलेगी, डीम्ड नॉर्मल डीम्ड की सीट नहीं मिलेगी, बट डीम्ड की जो एनआरआई सीट है वो मिलेगी।
जनरल मेडिसिन की बात करें तो आपकी जो बजट जाएगी, फीस जाएगी, वो up to 65 lakh per annum जाएगी। कौन कौन से स्टेट में मिलेगी? अगेन राजस्थान, कर्नाटका की अदर्स कोटे की सीट डीम्ड एनआरआई की मिलेगी। देन पीडिया की बात करें तो अप टू फीस जो जाएगी पर एनम वो up to 50 lakhs per annum जाएगी। कहां कहां मिलेगी? राजस्थान, कर्नाटका की अदर्स कोटा, डीम्ड एनआरआई मिलेगी। और डीम्ड में जो है वो आपको नॉर्मल सीट भी मिल, मिल जाएगी। खैर डीम्ड की तो अभी हम डिस्कस करेंगे क्या बजट जाएगी उसमें। ओबीजी की बात करें तो up to 60 lakh per annum में मिलेगी। अगेन राजस्थान, कर्नाटका की अदर्स कोटे की सीट, डीम्ड एनआरआई की सीट। अब एक एक बात को आपको समझना है कि डीम्ड एनआरआई, एनआरआई का क्या मतलब है? एनआरआई का मतलब ये नहीं कि आप इंडियन सिटीजन हो तो आप एनआरआई की सीट नहीं ले सकते, ऐसा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। या अगर आप एनआरआई से ये समझते हो कि आपका एनआरआई होना जरूरी है तो ये गलत बात है। डीम्ड एनआरआई का मतलब है कि एनआरआई स्पॉन्सर्ड सीट्स आपको मिलेगी। एनआरआई स्पॉन्सर्ड मींस स्पॉन्सर मतलब कोई आपके रिलेटिव जो एनआरआई हो और वो आपको पढ़ाई करने के लिए स्पॉन्सर कर रहे हो, राइट, वो आपको पढ़ाई करने के लिए पेमेंट कर रहे हो, तो वैसे में आपको वो सीट मिलती है। ये सीट वही सीट होती है, जितनी भी इंडिया में एनआरआई की सीट है वो एनआरआई मतलब प्योर एनआरआई सीट नहीं होती, वो एनआरआई स्पॉन्सर्ड सीट होती है। मतलब अगर आपके कोई फैमिली मेंबर है, first degree family family member, भाई या फिर अंकल, चाचा, मामा, मौसी, कोई भी है, तो वो अगर आप, आप आपको उनसे रिलेशनशिप बिल्ड करने, I mean relationship document ready करने होते हैं, और अगर वो रेडी है आपको आपकी फीस पेमेंट करने के लिए, स्पॉन्सर करने के लिए, तो आप एनआरआई की सीट ले सकते हो। दैट मीन्स कि अगर इस तरीके का कोई रिलेशन आपका है जो बाहर रहते हो और आपका बजट और आपका बजट ये 80 लैक्स या 65 लाख जो या जो भी मैं बता रहा हूं ये इतना है और आप ले सकते हो, तो आपको इन डॉक्यूमेंट्स को बनवा के रख लेना चाहिए, राइट। तो जहां पे भी मैं एनआरआई बोलूंगा आप ये समझ जाना मैं एनआरआई स्पॉन्सर्ड डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहा हूं। रेस्पिरेटरी मेडिसिन की बात करें तो स्टेट के कॉलेजेस में up to 25 up to 22 lakh to 35 lakh per annum fees जाएगी। Respiratory medicine, this is the range of the fees. 22 lakh, कुछ कुछ स्टेट की फीस 22 लाख है, कुछ कुछ स्टेट में कुछ कुछ कॉलेजेस की फीस 35 लाख है। सो 22 लाख से 35 लाख तक आपकी फीस वेरी करेगी। कौन कौन से स्टेट्स हो सकते हैं? UP, Pondicherry, Rajasthan. Similarly emergency medicine के लिए भी सेम है, 22 टू 30 लाख पर एनम की आपकी बजट आएगी, फीस आएगी। अगेन जो स्टेट्स हैं वो हैं UP, Himachal, sorry UP, Pondicherry, Rajasthan, इसमें हाँ यूपी, पौंडीचेरी और राजस्थान, ठीक है। ऑर्थो की और सर्जरी की बात करें तो वो fees up to 22 to 40 lakh per annum आएगी ऑर्थो की, यूपी, हिमाचल प्रदेश, पौंडीचेरी, राजस्थान। और जनरल सर्जरी की फीस रेंज जो आएगी वो 22 लाख से 30 लाख पर एनम आएगी, अगेन वही यूपी, हिमाचल प्रदेश, पौंडीचेरी आएगी। ऑप्थल की अप टू 24 लाख पर एनम की फीस आएगी, अप टू 24 लाख मतलब वो 20 लाख भी हो सकती है, 21 भी हो सकती है, 22 भी हो सकती है, 24 भी हो सकती है। तो अप टू 24 लाख पर एनम की फीस आएगी। कौन कौन सी स्टेट में मिलेगी? यूपी, हिमाचल प्रदेश, पौंडीचेरी, राजस्थान। ईएनटी की भी सेम 24 लाख तक की फीस आएगी, साइकेट्री की भी सेम 24 लाख तक की फीस आएगी, स्टेट सेम रहेंगे। एनेस्थीसिया की अप टू 20 लाख पर एनम आएगी, मतलब अप टू 20 लाख मतलब 18 लाख प्लस 18 लाख की फीस भी आ सकती है, 20 लाख की भी फीस आ सकती है और 14 लाख की भी फीस आ सकती है। कौन कौन से स्टेट में? यूपी, हिमाचल प्रदेश, पौंडीचेरी, राजस्थान। तो ये हो गई आपके प्राइवेट की बात। अब आपके लिए अगर डीम्ड की बात की जाए तो रेडियोडर्मा के लिए आपकी fees up to 70 lakhs per annum जाएगी, डीम्ड एनआरआई कोटा जैसा मैंने आपको बताया। जनरल मेडिसिन की fees up to 50 lakh to 60 lakh per annum जाएगी। डीम्ड की बात कर रहे हैं, डीम्ड और प्राइवेट अलग अलग है। प्राइवेट मीन्स वो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आती है, उसकी जो प्राइवेट कॉलेजेस की जो अथॉरिटी होती है वो स्टेट गवर्नमेंट होती है। डीम्ड की जो अथॉरिटी वो होती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है। तो हम अब डीम्ड की बात कर रहे हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आती है, उसमें अगर आपको लेना है तो जनरल मेडिसिन की fees up to 50 lakh to 60 lakh per annum आएगी, डीम्ड एनआरआई कोटे की ही सीट आएगी, नॉर्मल सीट नहीं आएगी। Pedia up to 50 lakh per annum आएगी, अगेन डीम्ड की इसमें आपको पीडिया में नॉर्मल सीट भी मिल जाएगी, एनआरआई कोटे की भी सीट मिल जाएगी। रेस्पिरेटरी मेडिसिन और इमरजेंसी मेडिसिन की fees up to 35 to 40 lakhs में आएगी, respiratory medicine and emergency medicine की। ओबीजीवाई की फीस आपकी 50 टू 60 लाख पर एनम आएगी, अगेन 50 टू 60 लाख, ये आपको डीम्ड नॉर्मल सीट भी मिल जाएगी और एनआरआई स्पॉन्सर्ड सीट भी मिल जाएगी, मतलब इस फीस रेंज में आपको मिल जाएगी। ऑर्थो और सर्जरी की बात करें तो up to 40 lakhs per annum में मिल जाएगी, ये डीम्ड की नॉर्मल फीस में मिल जाएगी आपको। एनआरआई डॉक्यूमेंट्स आपके पास नहीं भी है, नहीं भी बनवा सकते हो, नहीं भी आपके अगर कोई एनआरआई रिलेटिव नहीं भी है तो भी कोई इशू नहीं, आपको मिल जाएगी आप, बट आपका बजट 40 लाख पर एनम का होना चाहिए। Ophthal up to 32 lakh per annum में मिल जाएगी, नॉर्मल सीट मिलेगी डीम्ड की। Psychiatry up to 29 lakh, 29 lakh to 32 lakh per annum की फीस में मिल जाएगी। ENT up to 30 lakh per annum की फीस में मिल जाएगी और anaesthesia up to 30 lakh per annum की फीस में मिल जाएगी। अब ये हुई फर्स्ट रेंज। सेकंड रेंज की बात करें 325 से 350 मार्क्स। अब इसमें ऑल इंडिया कोटे की पहली बात करते हैं, यूआर कैटेगरी की बात करें तो इसमें कोई भी क्लिनिकल आपको आपके लिए ऑप्शन में नहीं आएगी। गवर्नमेंट कॉलेज में कोई भी क्लिनिकल नहीं आएगी, पैथोलॉजी भी नहीं आएगी, बट इसके अलावा जो भी ब्रांचेस है वो सारे आ जाएंगे, नॉन क्लिनिकल सारे ब्रांचेस आ जाएंगे पैथोलॉजी छोड़ के। ईडब्ल्यूएस के लिए एनेस्थीसिया जो क्लिनिकल है वो नहीं आएगी बट पैथोलॉजी आ जाएगी और उसके बाद के जो भी ब्रांचेस है नॉन क्लिनिकल वो सारे आ जाएंगे। एससी कैटेगरी के लिए भी अगेन क्लिनिकल नहीं आएगी बट पैथोलॉजी आएगी, पैथोलॉजी मिल जाएगी आपको गवर्नमेंट में और जो नॉन क्लिनिकल है उसके अलावा जो नॉन क्लिनिकल है वो सारे मिल जाएंगे। एसटी कैटेगरी के लिए रेडियोडर्मा, मेडिसिन और पीडिया नहीं मिलेगी, उसके अलावा बाकी के सारे ब्रांचेस आपको मिल जाएंगे। स्टेट कोटा में यूआर कैटेगरी को स्टेट कोटे से कोई भी ब्रांच मिलने के चांसेस बहुत ही कम है। ईडब्ल्यूएस ओबीसी कैटेगरी के लिए भी बहुत कम है, एससी कैटेगरी के लिए भी बहुत कम है। एसटी कैटेगरी में रेडियोडर्मा, मेडिसिन, पीडिया, ओबीजीवाई नहीं मिलेगी और एक सर्जरी नहीं मिलेगी, बाकी ऑर्थो, ऑप्थल, साइकेट्री, ईएनटी, एनेस्थीसिया मिल जाएगी। डीएनबी की बात करें तो यूआर कैटेगरी में कोई भी क्लिनिकल ब्रांच नहीं मिलेगी, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी में कोई भी क्लिनिकल नहीं मिलेगी बट पैथोलॉजी एक मिल जाएगी नॉन क्लिनिकल में। एससी कैटेगरी में अगेन पैथोलॉजी मिलेगी और बाकी के नॉन क्लिनिकल मिलेंगे बट क्लिनिकल नहीं मिलेगी। एसटी कैटेगरी की बात करें तो radio derma, medicine, pedia, respiratory और इमरजेंसी मेडिसिन नहीं मिलेगी, बाकी ब्रांचेस आपको डीएनबी में मिल जाएगी। एनबी डिप्लोमा की बात करें तो यूआर कैटेगरी को डीएलओ मतलब ईएनटी की डिप्लोमा मिलेगी और फैमिली मेडिसिन मिलेगी और एक ऑप्थल भी डिप्लोमा इन ऑप्थल्मोलॉजी भी मिल जाएगी, बट इसके अलावा डीएमआरडी, डीसीएच, डीजीओ, डीटीसीडी ये नहीं मिलेगी। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो डीएमआरडी, डीसीएच, डीजीओ और डीटीसीडी नहीं मिलेगी, बट इसके अलावा ऑप्थल की डिप्लोमा, ईएनटी की डिप्लोमा, एनेस्थीसिया की डिप्लोमा और फैमिली मेडिसिन की डिप्लोमा मिल जाएगी। एससी कैटेगरी के लिए अगेन डीएमआरडी, डीसीएच, डीजी, डीजीओ और टीबी चेस्ट की डिप्लोमा नहीं मिलेगी, बाकी जो डिप्लोमा के ब्रांचेस है वो मिल जाएगी। एसटी कैटेगरी को सभी ब्रांचेस मिल जाएंगी। प्राइवेट कॉलेजेस की बात करें तो रेडियो और डर्मा की आपके लिए जो फीस रेंज आएगी वो 55 लाख टू 75 लाख पर एनम आएगी। कौन कौन सी स्टेट? राजस्थान, बिहार, बिहार की एनआरआई कोटा सीट, कर्नाटका की others quota seat. Medicine medicine की up to 55 lakh per annum fees आएगी। स्टेट कौन कौन सी? राजस्थान, बिहार की एनआरआई कोटा सीट, कर्नाटका की अदर्स कोटा सीट। पीडिया के लिए आपकी फीस 22 लाख पर एनम से 30 लाख पर एनम के बीच में आएगी। कौन कौन से स्टेट? यूपी, पौंडीचेरी, बिहार और हिमाचल प्रदेश। ओबीजी के लिए आपकी फीस रेंज 30 लाख से 40 लाख के बीच में आएगी। हिमाचल प्रदेश, राजस्थान जैसे स्टेट्स रहेंगे। अगेन रेस्पिरेटरी मेडिसिन और इमरजेंसी मेडिसिन की फीस रेंज 22 लाख से 35 लाख पर एनम की फीस रेंज में आएगी। कौन कौन से स्टेट? यूपी, पौंडीचेरी, राजस्थान। ऑर्थो की बात करें तो अप टू 32 लाख पर एनम से अप टू 22 लाख पर एनम से 40 लाख पर एनम के बीच में आएगी। ये जनरल सर्जरी में भी 22 लाख से 30 लाख फीस रेंज के बीच में आएगी। कौन कौन से स्टेट में? ऑर्थो और सर्जरी ऑलमोस्ट सेम ही रहेगा, हिमाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल, बिहार, यूपी, पौंडीचेरी, राजस्थान।
हाँ, ऑप्थल की up to 22 lakh per annum fees में मिल जाएगी। MP, UP, Bihar, Rajasthan, Pondicherry. Psychiatry 22 lakh से 30 लाख पर एनम की फीस में मिल जाएगी। MP, Rajasthan, UP, Pondicherry. ENT 22 lakh तक मिल जाएगी, MP, Rajasthan, UP. Anaesthesia 12 to 18 lakh की फीस में मिल जाएगी, कर्नाटका, एमपी एंड राजस्थान। बिहार भी मिल जाएगी, यूपी भी मिल जाएगी। डीम्ड यूनिवर्सिटी की बात करें तो आपके लिए रेडियो और डर्मा की जो रेंज आएगी वो कहीं ना कहीं 55 टू 70 लैक्स पर एनम की फीस में आएगी। रेडियो तो डीम्ड की एनआरआई आएगी, बट डर्मा आपको नॉर्मल डीम्ड सीट भी आ सकती है, डीम्ड एनआरआई तो आ ही जाएगी। जनरल मेडिसिन की बात करें या पीडिया की बात करें तो 40 टू 50 लाख पर एनम की फीस रेंज आएगी डीम्ड में। ओबीजीवाई की 32 लाख से 48 लाख पर एनम की रेंज में आएगी। Ortho surgery up to 35 lakh per annum की फीस में आएगी। Ophthal psychiatry ENT up to 24 lakh per annum की ए, फीस में आएगी and anaesthesia up to 20 lakh per annum की फीस में आएगी। अब थर्ड रेंज है 350 से 375, जिसमें अप्रॉक्स रैंक 63,000, 54,000 से 63,000 के बीच कहीं बन सकती है। इसमें यूआर कैटेगरी, पहले ऑल इंडिया कोटे की बात करें तो यूआर कैटेगरी के लिए कोई भी क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है, इवन पैथोलॉजी भी पॉसिबल नहीं है। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए कोई भी क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है, बट नॉन क्लिनिकल सारे ही पॉसिबल है, इवन पैथोलॉजी भी पॉसिबल है। एससी कैटेगरी के लिए भी सेम है, कोई भी क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है, बट पैथोलॉजी जो है वो पॉसिबल रहेगी और नॉन क्लिनिकल पॉसिबल रहेगी। एसटी कैटेगरी के लिए रेडियोडर्मा मेडिसिन छोड़ करके बाकी सारी पॉसिबल रहेगी। स्टेट कोटे की बात करें तो यूआर कैटेगरी में कोई भी क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है, पैथो भी कहीं कहीं पे पॉसिबल हो सकती है, जैसे बिहार वगैरह में पॉसिबल या वेस्ट बंगाल में पॉसिबल हो सकती है, जहाँ पे थोड़ी कम ज़्यादा सीट्स हों वहाँ पे हो सकती है। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की बात करें तो कोई भी क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है, बट पैथोलॉजी पॉसिबल है स्टेट कोटे से, और नॉन क्लिनिकल बाकी सारे नॉन क्लिनिकल पॉसिबल रहेंगे। एससी कैटेगरी के लिए भी कोई भी क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है, but non clinical pathology possible है और बाकी के जो ब्रांचेस हैं वो पॉसिबल है। एसटी कैटेगरी के लिए रेडियो डर्मा मेडिसिन पीडिया पॉसिबल नहीं है, बट इसके अलावा OBG, respiratory medicine, emergency medicine, ortho surgery, ophthal psychiatry, ENT anaesthesia, patho या नॉन क्लिनिकल बाकी के वो सारे पॉसिबल है। डीएनबी की बात करें तो यूआर कैटेगरी के लिए कोई भी क्लिनिकल ब्रांच डीएनबी की पॉसिबल नहीं है। ईडब्ल्यूएस के लिए भी कोई भी क्लिनिकल ब्रांच पॉसिबल नहीं है। एससी कैटेगरी के लिए भी कोई भी क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है, डीएनबी की बात हो रही है। एसटी कैटेगरी के लिए रेडियोडर्मा पॉसिबल नहीं है। जनरल मेडिसिन कुछ चांसेस हैं, हो सकता है स्ट्रे में मिल जाए, और इसके अलावा जो बाकी के क्लिनिकल ब्रांचेस हैं pedia, OBG, ortho surgery, respiratory emergency या ईएनटी एनेस्थीसिया, साइकेट्री, वो सारे पॉसिबल हैं।
एनबी डिप्लोमा की बात करें तो यूआर कैटेगरी के लिए डीएमआरडी, डीसीएच, डीजीओ और डीटीसीडी छोड़ करके बाकी के ब्रांचेस पॉसिबल हैं। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए भी डीएमआरडी, डीसीएच, डीजीओ और डीटीसीडी छोड़ के बाकी पॉसिबल है। एससी कैटेगरी के लिए भी डीएमआरडी, डीसीएच, डीजीओ और डीटीसीडी छोड़ करके बाकी के ब्रांचेस पॉसिबल हैं। एसटी कैटेगरी के लिए सारे पॉसिबल हैं। प्राइवेट कॉलेजेस के बारे में अगर आपको आप, आपके लिए रेंज बताया जाए इस मार्क्स रेंज में, तो रेडियो और डर्मा की fees up to 55 lakh per annum जाएगी। कहाँ जाएगी? राजस्थान जाएगी, बिहार के एनआरआई कोटा सीट जाएगी, कर्नाटका के अदर्स कोटा सीट जाएगी। जनरल मेडिसिन की 28 लाख पर एनम से 55 लाख पर एनम तक वेरी करेगी। अब अलग अलग कॉलेज की अलग अलग फीस है। अब ये जो है वो कहाँ कहाँ मिलेगी? एमपी में एनआरआई सीट आपको मिल सकती है, अगर आपका एमपी का डोमिसाइल नहीं है तो एनआरआई, वैसे भी एमपी में एनआरआई ही मिलेगी अगर वहां का डोमिसाइल है तो भी। राजस्थान में मिलेगी नॉर्मल सीट, बिहार में नॉर्मल सीट मिलेगी, बिहार में एनआरआई सीट मिलेगी, ये सब सभी मिलेंगे। पीडिया की बात करें तो आपके लिए फीस 22 लाख से 30 लाख पर एनम की फीस आएगी। UP, Bihar, Pondicherry, Himachal Pradesh, West Bengal. OBG, respiratory medicine, emergency medicine, ortho, general surgery की भी सेम फीस रेंज आएगी 22 लाख पर एनम से 30 लाख पर एनम। कौन कौन से स्टेट? यूपी, बिहार, पौंडीचेरी, हिमाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल। ऑप्थल की बात करें या साइकेट्री की बात करें या ईएनटी की बात करें तो आपकी फीस रेंज जो आएगी इन तीनों ब्रांचेस के लिए वो 14 लाख पर एनम से लेकर के 22 लाख पर एनम तक आएगी। कौन कौन सी स्टेट? MP, Bihar, UP, Rajasthan, Pondicherry. Anaesthesia 12 से 14 लाख की फीस रेंज में आपको मिल जाएगी, कर्नाटका, यूपी, एमपी। डीम्ड की बात करें तो रेडियो और डर्मा की फीस जो आएगी वो अप टू 55 लाख पर एनम आएगी आपकी। जनरल मेडिसिन की fees up to 45 lakh per annum आएगी। ओबीजी की फीस 32 लाख पर एनम से लेकर के 45 लाख पर एनम तक वेरी कर सकती है। पीडिया की फीस 36 लाख पर एनम से 40 लाख पर एनम के बीच वेरी कर सकती है। रेस्पिरेटरी मेडिसिन की फीस 30 लाख से 35 लाख पर एनम वेरी कर सकती है। इमरजेंसी मेडिसिन की फीस 27 लाख से 30 लाख पर एनम की फीस में वेरी कर सकती है। ऑर्थो सर्जरी आपकी up to 30 lakh per annum की फीस में मिल जाएगी। Ophthal psychiatry ENT up to 23 lakh की फीस में मिल जाएगी। एनेस्थीसिया अप टू 20 लाख की पर एनम की फीस में मिल जाएगी। ये इसलिए इतना ज्यादा है डीम्ड की फीस क्योंकि डीम्ड की फीस 20-21 लाख से स्टार्ट ही होती है, इस वजह से। ओके, लास्ट रेंज है 375 से 400। कहीं ना कहीं आपकी रैंक 49,000 से 54,000 के बीच बन सकती है। इसमें अगर देखें तो यूआर कैटेगरी के लिए सिर्फ पैथोलॉजी पॉसिबल है, वो भी अगर 50,000 के अंदर रैंक रही तो, मतलब 48-49,000 रही तो, अदरवाइज दिक्कत होगी। बाकी के जो क्लिनिकल ब्रांचेस है वो नहीं मिलेगी। ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए पैथोलॉजी पॉसिबल है, बाकी के ब्रांचेस क्लिनिकल ब्रांचेस पॉसिबल नहीं है। क्लिनिकल ब्रांचेस पॉसिबल नहीं, पैथोलॉजी और नॉन क्लिनिकल तो पॉसिबल है। एससी कैटेगरी के लिए पैथोलॉजी, एनेस्थीसिया और ईएनटी सिर्फ क्लिनिकल में पॉसिबल है, बाकी ये क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है।
एसटी कैटेगरी के लिए रेडियो डर्मा पॉसिबल नहीं है, बाकी सारे के सारे ब्रांचेस पॉसिबल है। स्टेट कोटे की बात करें तो यूआर कैटेगरी में कोई भी क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी में भी क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है, एससी में भी इवन क्लिनिकल पॉसिबल नहीं रहेगी, बट एसटी में रेडियो और डर्मा पॉसिबल नहीं रहेगी, बाकी के ब्रांचेस पॉसिबल रहेंगे। थोड़ा सा जनरल मेडिसिन एसटी कैटेगरी के लिए डाउटफुल रहेगा। डीएनबी की बात करें तो कोई भी यूआर कैटेगरी के लिए कोई भी क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है, ईडब्ल्यूएस ओबीसी कैटेगरी के लिए भी कोई भी क्लिनिकल पॉसिबल नहीं है, एससी कैटेगरी के लिए एनेस्थीसिया, ईएनटी, साइकेट्री और सर्जरी के पॉसिबिलिटीज रहेंगे, बट बाकी के जो ब्रांचेस हैं radio derma medicine, pedia, OBG, respiratory medicine, emergency medicine and ophthal, ये ब्रांचेस जो हैं ये नहीं मिल पाएगी। एसटी कैटेगरी के लिए रेडियो और डर्मा नहीं मिलेगी, बाकी सारे डीएनबी में मिल जाएगी। एनबी डिप्लोमा की बात करें तो यूआर कैटेगरी के लिए डीएमआरडी, डीसीएच, डीजीओ, डीटीसीडी नहीं मिलेगी, बट इसके अलावा जो बाकी ब्रांचेस हैं डीओ, डीएलओ, डीए, डीफैम ये मिल जाएगी। ईडब्ल्यूएस ओबीसी कैटेगरी के लिए भी सेम है, डीओ, डीएलओ, डी, डीए और डीफैम मिल जाएगी, बाकी के ब्रांचेस डीएमआरडी, डीसीएच, डीजीओ, डीटीसीडी नहीं मिलेगी। एससी कैटेगरी के लिए डीएमआरडी नहीं मिलेगी, बाकी सारी ब्रांचेस मिल जाएगी। एसटी कैटेगरी के लिए सारे ब्रांचेस मिल जाएंगे। प्राइवेट की बात करें तो रेडियो और डर्मा में जो फीस रेंज आएगी इस मार्क्स के बीच में वो 40 लाख से 55 लाख पर एनम आएगी रेडियो की बिहार और राजस्थान में। डर्मेटोलॉजी की 22 लाख से 40 लाख पर एनम के बीच में वेरी करेगी, कहां कहां UP, Bihar, Rajasthan. General medicine 22 lakh से 40 लाख पर एनम के बीच वेरी करेगी, again UP, Bihar, Pondicherry, West Bengal. Pedia और ओबीजीवाई 22 लाख से 27 लाख पर एनम तक वेरी करेगी। पीडिया, ओबीजीवाई, रेस्पिरेटरी मेडिसिन और इमरजेंसी मेडिसिन, ऑर्थो और सर्जरी भी 22 लाख से 27 लाख पर एनम तक वेरी करेगी, किसी किसी की 30 लाख भी वेरी कर सकती है। तो ऐसे में जो स्टेट्स आएंगे वो कौन कौन सी आएगी, यूपी, बिहार, पौंडीचेरी, वेस्ट बंगाल और आपकी कर्नाटका भी आएगी। इस बात को ध्यान रखिएगा, कर्नाटका में जो 12 लाख वाली फीस नहीं, जो 22 लाख, 23 लाख या 33 लाख की फीस है वो वाली आएगी। डी एनेस्थीसिया की, सॉरी साइकेट्री और ईएनटी की 14 लाख से 22 लाख पर एनम तक वेरी करेगी। एमपी, बिहार, यूपी, राजस्थान और पौंडीचेरी। ये एनेस्थीसिया की 12 लाख से 14 लाख पर एनम वेरी करेगी, कर्नाटका, यूपी, एमपी। डीम्ड की बात करें तो आपके लिए रेडियोडर्मा की फीस 48 लाख से 60 लाख पर एनम तक वेरी करेगी। ये 40, 45 से 55 लाख पर एनम तक भी हो सकती है, वेरी करेगी। जनरल मेडिसिन की fees up to 40 lakh per annum तक जाएगी। पीडिया की fees up to 30 lakh per annum तक जाएगी। ओबीजी की fees up to 40 lakh per annum तक जाएगी, लेकिन ओबीजी आपको अप टू 40 लाख पर एनम में अच्छे कॉलेजेस मिल जाएंगे, स्टेट्स भी अच्छी मिल जाएगी, मतलब महाराष्ट्र वगैरह स्टेट आपको मिल जाएगी डीम्ड में ओबीजी के लिए इस मार्क्स रेंज में। Respiratory medicine up to 33 lakh per annum में मिल जाएगी।
Emergency medicine up to 27 lakh per annum तक में मिल जाएगी। अप टू का कहने का मतलब है इस इस नंबर तक मिल जाएगी, 33 लाख पर एनम के आसपास मिलेगी। मतलब वो 29 हो सकती, वो 30 हो सकती है, 32 हो सकती है, 33 हो सकती है या 34 भी हो सकती है, थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। ऑर्थो और सर्जरी की बात करें तो ऑर्थो 30 लाख से 35 लाख पर एनम के बीच में मिल जाएगी, सर्जरी 25 लाख से 35 लाख पर एनम के फीस के बीच में मिल जाएगी। ऑप्थल और साइकेट्री और ENT up to 23 lakh per annum की फीस में मिल जाएगी और anaesthesia up to 20 lakh per annum की फीस में मिल जाएगी। सो ये complete range between 300 to 400 cover हो चुकी। कोई डाउट हो, कुछ पूछना हो तो दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। एट द सेम टाइम अगर आपको कुछ इंक्वायरी करना हो तो हमारा फॉर्म भी अब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जा रहा है, दिया है, आप चाहो तो उस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। उस फॉर्म को आप फिलअप करोगे तो उसके थ्रू आप जो है हमसे क्वेश्चंस भी पूछ सकते हो। That's all for today guys. कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो तो दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हो। Thank you so much. और Telegram ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप ज्वाइन कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप किसी भी अपडेट को या इस तरीके की एनालिसिस को मिस नहीं करना चाहते हो तो। Thank you so much.